हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? आज हम भिंडी की एकदम newrecipe बनाएँगे, जो कि ज़्यादातर लोग गाँव में बनाकर खाते हैं। यह ना तो सब्जी है और ना ही चटनी है, यह भिंडी की एकदम ज़बरदस्त और टेस्टी रेसिपी है। इतनी टेस्टी लगेगी ना कि यदि आपको दो रोटी की भूख है तो आप दो की जगह चार रोटी खा लेंगे। एक बार आप इस रेसिपी को फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई कीजिएगा। भिंडी की तो सूखी सब्जी और भरवा सब्जी तो आपने बहुत बार बनाकर खाई होगी। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ भिंडी की एकदम स्वादिष्ट रेसिपी, एकदम कम मेहनत, कम समय और कम तेल में बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सब्जी बनकर तैयार होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम सबका अपना चैनल reciperoom में स्वाद के सफ़र को आगे बढ़ाते हैं और नई रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम भिंडी को, आधा किलो भिंडी है हमारा ये, अच्छे से धो लिए हैं और एक कॉटन के कपड़े से इसको हम पोंछ लेंगे अच्छे से, ताकि इसका पानी अच्छे से सूख जाए। और ऐसे ही इसको काट लेना है, लंबे लंबे करके। पहले इसको दो टुकड़ों में काट लिए एक भिंडी को, फिर ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। जो बड़ा है उसको फिर से हम काट देंगे। आपको ऐसे ही काट लेना है। आप चाहे तो इसको गोल साइज में भी लंबे लंबे एक इंच के टुकड़े में काट सकती हैं। ऐस ज़्यादातर भिंडी का जो हम ठेचा बनाएँगे ना फ्रेंड्स, ऐसे ही कटता है ये। आपको ऐसे ही काट लेना है और काट के एक साइड में हम रख लेंगे। और इधर हम एक तावा गरम होने के लिए रख दिए हैं सबसे पहले, और इसमें हम थोड़ी सी लहसुन डाल देंगे और तीन चार हरी मिर्च डाल देंगे। इसको अच्छे से हमें फ्राई करना है, एकदम स्मोकी फ्लेवर लाना है इसका। देखिए कलर थोड़ा चेंज हो गया है ना फ्रेंड्स, ऐसे ही आपको फ्राई कर लेना है। और इसको जलाना भी ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा ऐसे ही फ्राई कर लेना है। और हम इसमें अब मूंगफली डाल के फ्राई करेंगे। इस रेसिपी का फ्रेंड्स मेन हीरो यही है, इसको डालना बहुत ज़रूरी है। इसको भी अच्छे से फ्राई कर लेना है, अच्छे से दबा दबा के इसको फ्राई करना है। इसको ज़्यादा नहीं जलाना है, नहीं तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। फ्रेंड्स वीडियो हमारी अच्छी लगती हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। यदि आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा। प्लीज़ आप लोग का फ्रेंड्स सपोर्ट चाहिए। आप लोग जब तक सपोर्ट नहीं करेंगे हमारा चैनल ग्रोथ नहीं होगा। फ्रेंड्स आप लोग सब्सक्राइब भी कर दिया कीजिए, देख के वीडियो बिल्कुल छोड़ देते हैं, थोड़ा सा देखते हैं फिर बंद कर देते हैं। प्लीज़ आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिए, फुल वॉच भी नहीं करते हैं, ना ही हमारा वॉच टाइम पूरा हो रहा है। फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है हमारी, प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच ज़रूर कीजिए।
देखिए हमारा ये मूंगफली भी फ्राई हो गया है। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसका हम छिलका निकाल देंगे और एक साइड में रख लेंगे। इधर हम कढ़ाई भी गर्म होने के लिए रख दिए हैं। इसमें तीन चम्मच के करीब तेल डालेंगे। तेल फ्रेंड सरसों ही डालना है, इससे जो है ना टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। और आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे और थोड़ा सा हम हींग भी डाल देंगे, इससे भी टेस्ट अच्छा आएगा। ये भी डालना बहुत ज़रूरी है। ये जो ठेचा हम बना रहे हैं ना फ्रेंड्स, इसमें हींग और मूंगफली ये दो चीज़ तो बहुत ज़रूरी है, इसको इसकी बिल्कुल नहीं करना है। और दो तीन बार हम बारीक प्याज को भी चला लेंगे। प्याज हम एक लिए थे, मीडियम साइज़ का हमारा ये प्याज था। और इसमें हम भिंडी डाल के फिर स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे और सबको हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। चाहे तो आप इसको ढक भी सकती हैं, लेकिन हम इसको खुले में ही ऐसे ही पकाएँगे। गैस को मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रखना है। और इधर एक जार में हम लहसुन, अदरक और मूंगफली जो रखे थे इसको भी इसका छिलका निकाल के इसको भी डाल देंगे। ऊपर से थोड़ा सा हम धनिया पत्ती भी डाल देंगे। ऐसे ही छिलका निकाल देना है, छिलका रहने नहीं देना है, फिर कलर अच्छा नहीं आएगा। फिर इसको हम अच्छे से पीस लेंगे, सबको अच्छे से पीस लेना है मिक्सी में। चाहे तो आपके पास कूटने वाला है ना तो आप उससे कूट लीजिए। हमारे पास ये कूटने की सुविधा नहीं थी तो इसीलिए हम इसको फ्रेंड्स मिक्सी में ही थोड़ा दरदरा पीस लिए हैं। और हाँ, पानी आपको इसमें बिल्कुल नहीं मिलाना है। देखिए हमारा ये भिंडी भी अच्छे से फ्राई हो गया है। दो तीन बार हम ऐसे ही खुले में चला लिए। इसमें थोड़ा हम लाल मिर्च का पाउडर डाल दिए हैं, थोड़ा सा अमचूर पाउडर भी डाल दिए, एक चम्मच अमचूर पाउडर डाल दिए हैं हम इसमें। और थोड़ा सा जीरा धनिया का पाउडर है वो भी आधा चम्मच हम इसमें डाल दिए। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकती हैं, लेकिन टेस्ट अच्छा आने के लिए हम थोड़ा सा इसमें मसाला भी डाल दिए हैं। और एक ग्लास से थोड़ा सा या कटोरे से थोड़ा सा इसको भिंडी को मैश कर देंगे ताकि ये टेस्ट बहुत अच्छा आए। और ये लहसुन और ये जो हम कूटे थे मूंगफली, इसको हम दरदरा पिसा हुआ इसको इसमें डाल देंगे और अच्छे से कुछ देर दो तीन मिनट तक फ्राई करना है। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएगा तो गैस को बंद करने के बाद हम धनिया पत्ती थोड़ी सी डाल देंगे। टेस्ट बहुत अच्छा आएगा फ्रेंड्स। देखिए एकदम बहुत अच्छी सब्जी ये बनके रेडी हो गया है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रोटी, पराठे, पूड़ी बहुत ही टेस्टी सब्जी लगेगी, बच्चे भी बहुत पसंद से खाएँगे फ्रेंड्स। आज की रेसिपी कैसी बनी है कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दिल खोल के लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। प्लीज़ प्लीज़ आप लोग का सपोर्ट चाहिए। Thank you for watching. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।